Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, रोज़ आपके लिए पोस्ट मार्केट कमेंट्री पोस्ट की जा रही है। I hope आप लोगों को ये पसंद आ रही होगी। और पिछले दो वीडियोस में हमने बात की थी कि मार्केट अभी बहुत तेज़ चल रही है और मार्केट आपको 16,500, 16,600 और उसके आसपास के लेवल्स दिखा सकती है। अगर आप आज का हाई देखेंगे 16,588 का हाई लगाया था निफ्टी 50 ने। अल्टीमेटली क्लोजिंग हुई है 16,520 पे 1.1 परसेंट की भयंकर तेज़ी के साथ। और अगर पिछले हफ्ते में देखेंगे तो पिछले एक हफ्ते में 3.4 परसेंट मार्केट ऑलरेडी भाग चुकी है। सो अभी अगर आज के टॉप गेनर्स के बारे में बात करें, आजकल IT sector के स्टॉक्स में काफ़ी तेज़ी आना शुरू हो गई है क्योंकि ऑलमोस्ट सारे स्टॉक्स इतने ज़्यादा गिर गए हैं कि बॉटम आउट होते हुए नजर आ रहे हैं। टेक महिंद्रा 3.7 परसेंट। लेकिन आगे आज एक IT sector की बहुत बड़ी कंपनी के रिजल्ट्स आए हैं, उसके बारे में बात करेंगे, बिल्कुल भी मिस नहीं करना है दोस्तों, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का। टेक महिंद्रा 3.7 परसेंट ऊपर था। ओएनजीसी में और रिलायंस में आज आपको जो तेजी दिख रही है, ये इंट्राडे में पाँच पाँच छः छः परसेंट भागे हुए थे। इनके ऊपर एक न्यूज़ है, वो हम आगे के अपडेट्स में डिस्कस करेंगे। सो इन दोनों को अभी हम आगे लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट हैं जिसकी वजह से इन दोनों स्टॉक्स में आज आपको तेजी देखने को मिली। उसके अलावा एचसीएल टेक्नोलॉजी अगेन एक IT sector का स्टॉक है, टीसीएस ये भी IT sector का स्टॉक है। सो आप देख सकते हैं टॉप फोर गेनर्स में से थ्री तो आपके IT sector के स्टॉक्स हैं। अपोलो हॉस्पिटल्स में 2.2 परसेंट की तेजी, सिप्ला में अगेन आज टॉप गेनर्स में है, कल भी सिप्ला टॉप गेनर्स में था, और एसबीआई में थी आज दो परसेंट की तेजी। टॉप लूजर्स के बारे में बात करें, एचडीएफसी लाइफ जिसके रिजल्ट्स उतने खास नहीं आए थे, आज आपको एचडीएफसी लाइफ में देखनी पड़ी गिरावट। एम एन एम में 1.7 परसेंट की गिरावट, Eicher Motors, Sun Pharma, Adani Ports, ये छोटी मोटी गिरावट आपको इन स्टॉक्स में देखने को मिली। But majorly HDFC life के जब से रिजल्ट्स आए हैं, बस इसमें ही कोई मेजर गिरावट चल रही है। अब बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी के चार्ट की। हमने बात की थी कि ये जो गैप था इसको पहले फिल किया गया यहाँ पे, और उसके बाद इस तरीके के आपको ये चैनल बनता हुआ नज़र आ रहा है और यहाँ पे ये चैनल मुझे कंप्लीट होता हुआ नज़र आ रहा है। अब यहाँ से आप एक पुल बैक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दो कारण हैं उसके, एक कारण तो है ये चैनल, तो इसका कारण है ही। उसके अलावा अगर मैं आपको यहाँ पे जूम इन करके दिखाऊं तो दोस्तों आपको दिखेगा कि आज जो है बहुत ही बड़ी गैप अप ओपनिंग हुई थी, 220 पॉइंट्स के आसपास की गैप अप ओपनिंग हुई थी और ये गैप आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। सो यहाँ पे ये गैप फिल होता हुआ नज़र आ सकता है, ये गैप क्रिएट हो गया है, यहाँ पे हमारा चैनल भी बनता हुआ नज़र आ रहा है। और मैं आपको एक सेकेंड थोड़ा सा आगे दिखाता हूँ। नेक्स्ट पेज पे मैं आपको दिखाऊंगा ग्लोबल सेंटीमेंट्स। तो अगर आप यहाँ पे ग्लोबल सेंटीमेंट्स देखेंगे, जो एस जी एक्स निफ्टी है 16,450 पे पहुंच गया है, ऑलरेडी 100 पॉइंट्स के आसपास गिर गया है। अगर बाकी ग्लोबल मार्केट्स को देखेंगे आप तो वो भी आपको रेड में नज़र आ रहे हैं। अब let's see कि यूएस के मार्केट्स किस तरीके से ओपन होते हैं, वहाँ से हमें थोड़ी और बेटर पिक्चर पता लगेगी। लेकिन अगर हम चार्ट को देखें तो यहाँ से यही नज़र आ रहा है कि कल आपको एक नीचे की तरफ पुल डाउन नज़र आ सकता है, मार्केट में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। क्योंकि अभी अगर आप रैली भी देखें तो रैली यहाँ से लगातार पिछले पाँच दिनों से लगातार रैली चल रही है मार्केट में, और पिछले एक हफ्ते में भी आपने देखा होगा चार परसेंट के रिटर्न्स ऑलरेडी निफ्टी फिफ्टी ने दे दिए हैं। सो एक हफ्ते में चार परसेंट अगर निफ्टी फिफ्टी भाग गया है तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एटलीस्ट मैं तो कल एक छोटी सी प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट अपडेट्स की। I know आप लोगों का फेवरेट सेक्शन है ये वीडियो का। सो सबसे पहले बात करते हैं विप्रो के आज जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए हैं, रेवेन्यू अप आए हैं एटीन परसेंट वाई ओ वाई, ठीक है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थ्री परसेंट ऊपर है, ठीक है, लेकिन रेवेन्यूज तो सारे कंपनीज के ऊपर आ रहे हैं। मेन है कि कैसे रहे मार्जिन, कैसे रहे उनकी प्रॉफिटेबिलिटी, वहां पे आपको बहुत बड़ा डाउनफॉल देखने को मिलेगा। प्रॉफिट डाउन आया है twenty one percent Y O Y, quarter on quarter basis पे देखें सेवनटीन परसेंट क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। अब ये जो दिक्कतें आ रही हैं, प्रॉफिट डाउन जो आ रहे हैं वो किस वजह से आ रहे हैं भाई? इनकी कॉस्ट बढ़ गई है। इनकी कॉस्ट क्या है? इनकी कॉस्ट है एम्प्लॉइज़ की कॉस्ट। एट्रिशन रेट जब बढ़ जाता है तो बार बार हायरिंग करनी पड़ती है, फिर उन्हें ट्रेनिंग देनी पड़ती है, इन सब में बहुत ज़्यादा खर्चा होता है कंपनीज का। वो लोग ट्रेन होने के बाद फिर से कंपनी छोड़ देते हैं, फिर से हायरिंग करनी पड़ती है, फिर से उनको ट्रेन करना पड़ता है। So this adds up to the cost of these companies. अगर आप एट्रिशन रेट के बारे में बात करें, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ा सा कूल डाउन हुआ है पॉइंट फाइव पॉइंट्स, लेकिन अगर आप वाई वाई बेसिस पे देखेंगे फिफ्टीन पॉइंट फाइव परसेंट से बढ़कर के एट्रिशन रेट हो गया है twenty three point three percent. Wipro अपने एट्रिशन रेट को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, ऑल्दो पूरे के पूरे आईटी सेक्टर में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, लेकिन विप्रो का एट्रिशन रेट थोड़ा सा हाई ही चल रहा है बाकी कंपनी से अगर आप कंपेयर करेंगे। मार्जिन के बारे में बात करें, दो परसेंट मार्जिन ड्रॉप हुए हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, और वाई वाई बेसिस पे तो थ्री पॉइंट एट परसेंट मार्जिन गिर गए हैं। इसी वजह से आपको विप्रो के रिजल्ट्स इतने वीक नजर आ रहे हैं और इसी वजह से आपको विप्रो का जो स्टॉक है वो बिल्कुल धाराशाही होता हुआ नजर आ रहा है। विप्रो के चार्ट को अभी डिस्कस करेंगे इन इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बाद और जानेंगे कि विप्रो में क्या हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट अपडेट है टीवीएस मोटर्स के बारे में। टीवीएस मोटर्स ने हज़ार करोड़ के इन्वेस्टमेंट की बात फिर से कही है इस फाइनेंशियल ईयर में, और ये इनका सेकंड कंसेक्यूटिव ईयर है थाउजेंड करोड़ की इन्वेस्टमेंट के लिए for EV transition. So EV को लेकर के टीवीएस मोटर्स और टाटा मोटर्स, ये दो companies in two wheelers and four wheelers respectively बहुत ज़्यादा एग्रेसिव लग रहे हैं। पिछले साल भी हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट टीवीएस मोटर्स ने करने की बात की थी, इस साल इस फाइनेंशियल ईयर में भी हज़ार करोड़ के इन्वेस्टमेंट की बात करी है। सो टीवीएस मोटर्स बहुत ही एग्रेसिव लग रहा है इसको लेकर के, और इसी वजह से आपको टीवीएस मोटर्स का जो चार्ट है बिल्कुल रॉकेट नजर आएगा, जहां पे मार्केट गिरी हुई है, टीवीएस मोटर्स अपने 52 वीक हाई पे चल रहा है। एंड अगर आप टाटा मोटर्स को भी देखेंगे वो भी स्ट्रॉन्ग चल रहा है as compared to its peers. अब अगर बात करें नेक्स्ट अपडेट की, जिसकी वजह से आज आपको मार्केट में तेजी देखने को मिली, वो है ये न्यूज़। अब गाइज आप लोगों को पता होगा कुछ दिन पहले windfall tax लगाया था गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट्स और क्रूड ऑयल प्रोडक्शन पे, जिसकी वजह से ओएनजीसी तेरह चौदह परसेंट गिरा था, रिलायंस आपका सात आठ परसेंट गिरा था। अब रिलायंस सात आठ परसेंट गिरता है तो मार्केट भी वहाँ पे गिरती है और वहाँ पे मार्केट गिरी थी, लेकिन अभी गवर्नमेंट ने उस windfall tax को कम कर दिया है, पूरी तरीके से हटाया नहीं है, सिर्फ कम किया है। Government lowers windfall tax on exports and crude oil production. और इस न्यूज़ की वजह से आज आपको रिलायंस भागता हुआ नजर आया, आज आपको ओएनजीसी भागता हुआ नजर आया, क्योंकि ओएनजीसी है क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर। तो इन दोनों कंपनीज को इस न्यूज़ का फ़ायदा मिला, जिसकी वजह से आज ये दोनों कंपनीज बहुत ज़्यादा तेज़ थी। अगली अपडेट है एथर। गाइज आप लोगों को पता होगा ये जो एथर है ये ईवी स्कूटर्स बनाने वाली कंपनी है, जिसमें हीरो मोटोकॉर्प का स्टेक है। हीरो मोटोकॉर्प ने इसमें काफ़ी अच्छा खासा स्टेक ले रखा है, जहां तक मुझे याद है 300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया था आ, कुछ महीने पहले। और उसने कहा है कि high cost pushing back profit timeline, जो आजकल रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट वगैरह बढ़ी हुई हैं, मेटल्स की कॉस्ट वगैरह बढ़ी हुई हैं, उसकी वजह से ये जो कंपनी पहले प्रॉफिटेबल जल्दी होने वाली थी, अब उस टाइमलाइन को इन कॉस्ट ने पुश बैक कर दिया है। सो इससे हमें पता चल रहा है कि ऑटो इंडस्ट्री में और इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की इंडस्ट्री में ये जो रॉ मटेरियल के प्राइसेस के बढ़ने की वजह से जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो प्रॉब्लम्स बिल्कुल जेन्युइन हैं और ये खुद एथर के सीईओ ने कहा है। सो ये एथर को भी प्रॉब्लम दे रहा है और साथ के साथ क्योंकि हीरो मोटोकॉर्प का इन्वेस्टमेंट है इसमें, सो हीरो मोटोकॉर्प को भी दिक्कत दे रहा है। On the other hand TVS Motors लगातार एग्रेसिव है अपने ईवी प्लान्स को लेकर के। अब बात करते हैं विप्रो की, जो कि आज सबसे बड़े रिजल्ट्स आए हैं। बहुत ही बड़ा लार्ज कैप है निफ्टी फिफ्टी का, जिसमें आपने अभी रिजल्ट देखा होगा। रिजल्ट्स में काफ़ी बड़ा डाउनफॉल नजर आ रहा है आपको। प्रॉफिट्स में रेवेन्यूज तो बढ़कर के आए हैं, प्रॉफिट्स नीचे आए हैं क्योंकि मार्जिन्स दो परसेंट और थ्री पॉइंट एट परसेंट गिरी हैं। तो क्या ये चीज़ आपको इस स्टॉक में फैक्टर इन नज़र नहीं आ रही है? आप एक बार मुझे खुद सोच करके बताइए। 730, 740 के आसपास था ये स्टॉक और गिर गिर के अभी 410, 411 के आसपास चल रहा है। ये आप देख सकते हैं कितना बड़ा फॉल है, काफ़ी बड़ा फॉल है। ऑलरेडी जो चीज़ें नेगेटिव थी विप्रो में, IT sector में, वो सारी चीज़ें इसने ऑलरेडी फैक्टर इन कर ली हैं। सो गाइज मुझे ऐसा लगता है कि विप्रो यहाँ से बॉटम आउट हो चुका है। अब बॉटम आउट होने का मतलब ये नहीं है कि यहाँ से एक दो परसेंट गिर नहीं सकता, बिल्कुल गिर सकता है, लेकिन यहाँ पे मुझे सूनर और लेटर विप्रो में रिकवरी एक्सपेक्टेड है। लेकिन येस, कल आ, क्योंकि आज रिजल्ट्स आए हैं तो कल इसका रिएक्शन आपको नेगेटिवली देखने को मिल सकता है। अब ये नेगेटिवली देखने को मिल सकता है, चाहे गैप डाउन ओपनिंग हो उस तरीके से देखने को मिल सकता है आपको, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि गैप अप ओपनिंग हो और उसके बाद वो गैप फिल हो जाए और अल्टीमेटली नेगेटिव में क्लोजिंग हो। ऑल एंड ऑल आपको कल विप्रो में कुछ ना कुछ रेड कलर देखने को मिल सकता है ड्यूरिंग इंट्राडे और आफ्टर क्लोजिंग, बट मुझे ऐसा लगता है कि ये जो भी गिरावट होगी ये शॉर्ट लिव्ड होगी। इसके बाद विप्रो बॉटम आउट हो सकता है और उसके बाद इसमें धीरे से रिकवरी आना स्टार्ट हो सकती है। और हाँ दोस्तों, एक और बात, अगर बाई चांस इन रिजल्ट्स के बाद विप्रो में कल अच्छी खासी गिरावट आती है, चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट, देखते हैं कल मार्केट में कितनी गिरावट आती है, बाई चांस बोल रहा हूँ, अगर ऐसी गिरावट आती है तो मैं इसमें पुट सेलिंग में काफ़ी इंटरेस्टेड रहूँगा। उस टाइम पे जो प्रीमियम्स हैं वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेटेड रहेंगे और उसके बाद इसमें हो सकता है सेम डे ही रिकवरी आ जाए या फिर इसमें वॉलेटिलिटी कम हो जाएगी या फिर नेक्स्ट डे रिकवरी आ जाएगी। तो अगर ऐसा कुछ होता है जिसके मुझे चांसेस कम लग रहे हैं, हो सकता है इसमें डाउनफॉल आए, हो सकता है इसमें रेड कलर देखने को मिले, बट मुझे बहुत बड़ी गिरावट की आशा नहीं है। लेकिन अगर बाई चांस इतनी बड़ी कोई गिरावट आती है तो मैं इसमें पुट सेलिंग में इंटरेस्टेड रहूंगा। ये मैं आपको सिर्फ नॉलेज के लिए, सिर्फ आपकी लर्निंग के लिए बता रहा हूं कि किस तरीके से आप एक दिन पहले अपने ट्रेड्स को प्लान कर सकते हैं। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर आप ये डेली अपडेट्स पाना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
Thanks for watching guys, I will see you next time.